दोस्तो रेडमी इंडिया में दो कमाल का डिवाइस लॉंच कर दिया है रेडमी नोट नाइन प्रो और रेडमी नोट नाइन प्रो मैक्स दोनों में अच्छा स्पेसिपिकेसन भी मिलता है रेडमी नोट नाइन प्रो का मैं पहले से वीडियो बना के रखा था pros and cons के उपर card में मिल जाएगा या description में link है वहाँ पे जाके ओव वीडियो देख सकते हो एव वीडियो खतम होने के बाद आज इस वीडियो में Redmi Note 9 Pro Max का pros and cons के बारे में बात करूँगा अगर आप एस smartphone बाई करने के लिए जा रहे हो तो एव वीडियो आपके लिए बहुत important है pros and cons जान लो उसके बाद जाके बाई करना सबसे पहले बात करते हैं कुछ अच्छाई की बारे में जो पहला reason है वह गईस इसका design कमाल का design है back side की तरफ glass bag दिया है जिसके बज़े से आप जब हाथ में लोगे तो premium जासा fill भी देगा और यहां पे एक glossy look भी देता है जो camera setup है ओ भी अलग तरीके का दिया है जो की मुझे काफी अच्छा लगा अगर front set की तरफ देखोगे तो दोस्तों काफी बड़ा display तो मिलेगा लेकिन उसके साथ दोस्तों यहां पे पंचोल selfie camera भी दिखाई देगा ओ भी middle में और नीचे जो chain यह साड़ में जो वेजाल्स है ओ भी काफी छोटा छोटा है overall दोस्तों इसका design मुझे काफी अच्छा लगा दूसरा जो point बैटरी 5020 image की बैटरी दिया है काफी powerful बैटरी अगर आप PUBG खेलते हो हर टाइम तो आपको लगवक 10 hours या तो 8 hours अरम से जाएगा अगर आप day to life यूज़ करने के लिए एस smartphone ले रहे हो तो आपको 2 दिन से धाय दिन तक चलेगा जो की काफी अच्छी बाद है तिसरा जो point यहाँ पे काफी powerful बैटरी तो दिया है लेकिन दोस्तों उसको full charge करने के लिए 33W का fast charger भी दिया है और ये मुझे काफी अच्छा लगा यानि कि दोस्तों एक घंटे के अंदर आपका जो बैटरी है ओ फुल charge हो जाएगा ये मुझे बहुत अच्छा लगा लेकिन दोस्तों हर phone में कुछ ना कुछ कमिया रहता है कोई भी phone perfect नहीं होता है तो Redmi Note 9 Pro Max में भी कुछ कमिया है ऐसे भी दोस्तों मेरा एफ वीडियो बनने का मकसाद ए है कि अगर आप ए smart phone बाइकरने के लिए जा रहे हो तो वीडियो को लाश्ट तक देखो उसके बाद आपको जो बोलना है ओ कमेंट बॉक्स में बता सकते हो जो पहला point है ओए कैस इसका display हाँ मुझे पता है यहाँ पे full HD plus काफी बड़ा display भी दिया है पंचोल selfie camera भी दिया है लेकिन दोस्तो अभी 15,000 रुपिस के अंदर जो सारे smart phone आ रहा है हर smart phone में AMOLED डिस्पले रहता है या तो 90 Hz, 120 Hz वाला refresh red डिस्पले रहता है लेकिन Redmi Note 9 Pro Max में कोई भी refresh red भी नहीं है और कोई AMOLED डिस्पले भी नहीं दिया है तो यहाँ पे थोड़ा मुझे कमिया लगा अगर यहाँ पे refresh red देता तो भी काफी अच्छी बात रहता अगर AMOLED डिस्पले प्रोवाइट करता तो भी बेटर रहता लेकिन इन दोनों में से किसी भी चीज़ प्रोवाइट नहीं किया है दोस्तों यहाँ पे backside की तरफ quad camera setup तो दिया है लेकिन मैं आपको बता दूँ जो primary sensor 64 Megamix तल का वो Samsung का sensor है Sony का sensor नहीं दिया है मुझे पता नहीं क्यों Sony का sensor नहीं दिया है क्योंकि Poco में Sony का sensor आता है यहाँ पे भी दे सकता था लेकिन नहीं दिया है और आप मानो या ना मानो Samsung के sensor से Sony का sensor में जो quality होता है वो better ही होता है क्योंकि मैं बहुत phone यूज कर चुका हूँ उसके बाद ही मैं आपको बता रहा हूँ अभी दोस्तों तिसरा जो point है Xiaomi बालों ने Redmi Note 9 Pro Max के उपर एक hashtag लगाया Pro Camera Max Performance दोस्तों Redmi Note 9 Pro में Qualcomm Snapdragon 720G chipset है और Max में भी same chipset है तो Max Performance कहां से हुआ और एक बात मैं आपको बता दूँ Redmi Note 8 Pro में आप जो PUBG है वो Ultra HDR करके खेल पाते थे लेकिन दोस्तों यहाँ पे Note 9 Pro Max में आप सिर्फ HD High करके खेल पाऊँगे Ultra में खेल नहीं पाऊँगे और इसका माइनस पॉइंट एही है तो Max Performance कहां से हुआ और दोस्तों एथा कुछ कमिया एसारे कमिया कुछ में माइने नहीं रखता है अगर आप 15,000 रुपीज के असपास किसी भी एक स्मार्टफोन ढूंड रहे हो तो आप इस स्मार्टफोन के पास देख साकते हो काफी अच्छा फोन है और बहुत ही जलती दोस्तों Redmi Note 9 Pro Max के साथ Poco X2 का बहुत सारे कमपरिजन आ रहा है Realme 6 Pro का कमपरिजन आ रहा है तो उसके लिए ज़रूर इंतेजर करना और हमारे गेमिंग चैनल के उपर भी इसका गेमिंग रिभ्यू आएगा डेस्किप्सान में लिंक दिया हूँ उहाँ पे जाके सस्क्राइब करके रख साकते हो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरू करना और फोन का लिंक में डेस्किप्सान में दिया हूँ अगर आप बाई करना चाते हो तो डेस्किप्सान में जाके बाई भी कर साकते हो सस्क्राइब करके बेल आइकन को भी बज़ा देना उसके साथ और लाइक करना मत भूलिए तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले फिर इस वीडियो में तब तक हमले साथ बोलते रहें वारत माता की जैड़